दोस्तों, आज मैं आपको पल्सर बाइक के digital meter को रिपेयर करना सिखाऊंगा। अगर आप इस वीडियो पर आ गए तो सीख लीजिए, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कभी ना कभी आपके ये वीडियो ज़रूर काम पे आएगी। थोड़ा सा टाइम वेस्ट करके देखेंगे तो उस टाइम जो वेस्ट आपका होगा उसमें जो कुछ नॉलेज मिलेगा वो बहुत कीमती नॉलेज होगा आपके लिए। हमारे चैनल पर डेली वीडियोज़ आती रहती हैं, तो डेली वीडियोज़ आप देखकर सीख सकते हैं। वैसे भी सीखा हुआ नॉलेज है ना, कभी खाली नहीं जाता, तो सीखिए। अब यहाँ पर जो आज का मेरा मेन टॉपिक है, वैसे तो मैं इसको रिपेयर करूँगा, लेकिन जो मेन मेरा जो मेन टॉपिक है वो है इसमें डिस्प्ले को कैसे छुड़ाया जाता है, इतनी पिनों को डिसोल्डरिंग कैसे किया जाता है। ये डिसोल्डरिंग बहुत ही ध्यान से करनी रहती है, नॉर्मल डिसोल्डरिंग नहीं होती है, ये होती है बहुत ही हार्ड वाली। इसके लिए प्रोफेशनल होना बहुत ज़रूरी है। और ये पिनें बाहर से डिसोल्डरिंग हो जाती है बट अंदर बहुत बारीकी से अंदर अटैच रहती हैं, तो वो क्या होती है ना, खोलते समय डिस्प्ले टूटने का सबसे बड़ा खतरा रहता है। तो वही चीज़ें आपको बताऊंगा किस तरीके से डिसोल्डरिंग करी जाएगी। तो यहाँ पर क्या थी, हमारे पास तो ऐसे ख़राब मीटर पड़े रहते हैं बहुत सारे, किसी में कुछ खराबी, किसी में कुछ खराबी। तो हमारे पास एक मीटर यहाँ पर रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। तो ये वाला मीटर रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। इसमें जो खराबी है बिल्कुल सामने आप देख रहे हैं, इसमें डिस्प्ले का एक प्रॉब्लम है, यानी कि इस पर डिस्प्ले फटी हुई है, टूटी हुई है। वैसे तो उसकी डिस्प्ले अलग से मिल जाती है, लेकिन वो थोड़ा सा कॉस्टली होती है। अब हमारे पास क्या होता है ना, बहुत सारे ऐसे मीटर पड़े रहते हैं जिनके सर्किट ख़राब हो जाते हैं, जिनका सर्किट रिपेयर नहीं हो पाता है। क्यों? क्योंकि उनकी जो आईसी है ना वो ख़राब सबसे ज़्यादा हो जाती है। हालांकि मैंने जो इसकी जो कंपनियां होती है ना, दो कंपनियां ज़्यादातर इन मीटर्स को मैन्युफैक्चर करती है। एक ब्रॉक होती है, एक प्रीकॉल होती है। मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा, ये देखिए यहाँ पर ये प्रीकॉल लिखा है, इसके जस्ट पीछे भी प्रीकॉल लिखा है। तो इस इन मीटर्स को प्रीकॉल मैन्युफैक्चर करती है और दूसरी कोई कोई ब्रॉक भी करती है। अब ज़्यादातर जो प्रीकॉल के मीटर होते हैं उनका सर्किट सामने ही रहता है, बिल्कुल ये इसका सर्किट है, आसानी से रिपेयर भी हो जाता है। लेकिन जो व्रॉक के सर्किट होते हैं वो अंदर होते हैं, उनके लिए हमें डिस्प्ले को हटाना पड़ता है। आप हमारी अदर वीडियोस देख सकते हैं, उन पर भी आपको बहुत सारी नॉलेज मिलेगी। अब होता क्या है, उस कंडीशन में हमें डिस्प्ले को हटा के उसके सर्किट पर काम करना रहता है, लेकिन इसमें ईजी है। अब इसमें डिस्प्ले को हमने उतारना तो है ही, क्योंकि डिस्प्ले का काम करना है, बाकी अदर सर्किट के लिए हमें डिस्प्ले उतारना बहुत ज़रूरी होता है। अब हमने वैसे बी एस सिक्स के बहुत मीटर को रिपेयर किया, उनको भी देख सकते हैं। बातें हुई ख़त्म, अब काम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आ, ये डिस आ, ये मीटर था, ये डिस्प्ले की वजह से ख़राब हो रखा है, और ये मीटर आईसी इसमें ख़राब थी। तो यहाँ पर आईसी ना मिलने की वजह से आईसी मिलती नहीं इनकी आसानी से, और वैसे मिलती ही नहीं है आसानी, क्या मुश्किल से भी नहीं मिलती, क्योंकि ये कंपनी से लगकर आती है। हाँ, कुछ जुगाड़ उगाड़ हो तो कर सकते हैं, बट आईसी नहीं मिली। इस आईसी ना मिलने की वजह से ये मीटर हमारा ख़राब हो गया, मतलब डेड है भाई। इसकी डिस्प्ले बिल्कुल सही है, तो इसकी डिस्प्ले को हम इसमें चढ़ाएंगे। अब ऐसा नहीं कि सभी की डिस्प्ले हम एक दूसरे में चढ़ा सकते हैं, बहुत ही ध्यान से एक बात सुनिएगा। अगर आपका मीटर बिल्कुल सेम आईसी लगी हुई है और सेम उसका बिल्कुल मॉडल नंबर सेम है, सब कुछ सेम है, तो आप उसकी डिस्प्ले को ना चेंज कर सकते हैं। हालांकि मैंने सब कुछ चेक करा, यहाँ पर ये सब कुछ बिल्कुल सेम था, लेकिन आ, यहाँ पर सिर्फ ई और पी का ही अंतर है, लेकिन एक बार डिस्प्ले चेंज करके देख लेंगे। लेकिन मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल दिया आज का मेरा जो मेन टॉपिक है वो इस पर। अगर यहाँ पर डिस्प्ले मैच नहीं हो पाई तो वहाँ पर मैं वीडियो छोड़ दूंगा, फिर डिस्प्ले का वेट करूँगा। लेकिन आज का जो टॉपिक है हमारा, इन पिनों को डिसोल्डरिंग करना है, ठीक है। तो सब कुछ मैच करा है, अब डिस्प्ले लग जाती है तो अच्छी बात है, नहीं है तो फिर हम डिस्प्ले को ऑर्डर करेंगे, फिर यहाँ पर लगाएंगे। चलिए सबसे पहले हम आपको इसको एक बार चेक करवा के दिखा देते हैं। ये तो ख़राब है, इसको क्या चेक करना, इसी को हम चेक कर लेते हैं। और दोस्तों वायरिंग सबसे ज़्यादा हमारे कमेंट आती है, वायरिंग कैसे करना है इसका। तो वायरिंग का एक ज़बरदस्त वीडियो हमने अपलोड करा है, उससे आप देख लो। एक एक चीज़ की वायरिंग बताई है, यहाँ पर किस पिन में आपने बैटरी के कनेक्शन करने, वायरिंग बोले तो ऑन टेबल टेस्टिंग के लिए, जैसे हम अभी टेस्ट करें ऑन टेबल, वैसे ऑन टेबल टेस्टिंग के लिए आपको एक वीडियो मैं सजेस्ट करूँगा, उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से चल रहा है, लेकिन ख़राबी उसमें वही डिस्प्ले की है। चलिए ऑन टेबल टेस्टिंग की वीडियो आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन हुई मिल जाएगी, देख लेना। तो चलिए फटाफट से हम इसको डिसोल्डिंग करते हैं। अब डिसोल्डिंग करने के लिए मैं किन किन चीज़ों को इस्तेमाल कर रहा हूँ आप यहाँ पर देखते रहें और सीखते रहें। सबसे पहले हम डिसोल्डिंग करेंगे इस मीटर को, क्योंकि इसका डिस्प्ले हमारा वैसे निकालना दोनों का है, तो एक को तो मैं आपको डेमो दे दूँगा। तो यहाँ पर देखें, ये हमारे पास एक इलेक्ट्रिक डिसोल्डरिंग पंप है। ये देखो, ये लाइट से ऑपरेट होता है और ये आगे की नोज़ल इसकी गर्म रहती है। नॉर्मली हम जो डिसोल्डरिंग पंप का इस्तेमाल करते हैं तो नॉन इलेक्ट्रिकल होता है, ये वैसे भी काम करने लग जाता है बिना इलेक्ट्रिक के, लेकिन ये इलेक्ट्रिक वाला है, इसमें हमें आयरन की जरूरत नहीं पड़ती है, ये ऐसे ही डिसोल्डरिंग हो जाता है। चलिए डेमो दिखाता हूँ। तो यही पार्ट वीडियो का सबसे मेन रहेगा। अब इसको करना कैसे है, चलिए वो वही सिस्टम, इसको इस तरीके से आपने लॉक करना है। उसके बाद चलिए मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाना चाहूँगा। ये देखो, इसके ऊपर जस्ट इस तरीके से रखो आप, इस तरीके से रखो और इसको प्रेस कर लो, और देखो बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल क्लियर हो गया है। देखो एक ही बार में। अब ऐसा नहीं कि हमने वीडियो कोई कट what नहीं किया, बिल्कुल आपके सामने ये देखो हो गया ना बिल्कुल क्लियर, ये लेग भी हिलने लग गया। तो मुझे ये इसीलिए इसी काम के लिए मैंने इस डिसोल्डरिंग पंप को लिया हुआ है। अगर आप सबसे ज़्यादा काम करते हैं या फिर इसकी ज़रूरत पड़ती है तो आप डिसोल्डरिंग पंप को ज़रूर लें। ये देखो बड़ी मज़े से ये डिसोल्डरिंग हो जा रही है। मतलब सबसे बढ़िया मुझे ये लगा जब मैंने इसको इसके एडवर्टाइज़ देखे और इसका यूज़ करा। अब ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है भाई, काफ़ी लोग कमेंट में ये लिखने लग जाएंगे तो प्रमोशन करने के लिए वीडियो बनाइए। अब प्रमोशन, अब काफ़ी लोग बोलेंगे प्रमोशन वीडियो है। दोस्तों इसका प्रमोशन ना ऑलरेडी कर चुका हूँ मैं, ठीक है, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। आप सिर्फ आज सिर्फ इसको मैं आपको निकालना सिर्फ बता रहा था, तो काफ़ी लोगों का कमेंट आ रहा था, इसीलिए मैंने इसको मैं यूज किया हूँ, ठीक है। देखिए बड़ी ज़बरदस्त तरीके से, ये देखिए कितनी आसानी से बात करते करते हमने इतनी पिनें डिसोल्डरिंग इसकी कर ली हैं। तो इसी तरीके से हम इनको भी डिसोल्डरिंग करेंगे। तो वीडियो को क्यों ना फास्ट फॉरवर्ड कर लिया जाए, इतना भी फास्ट फॉरवर्ड नहीं करूँगा, बिल्कुल को लाइव दिखाऊंगा। चलिए तो फाइनली यहाँ पर डिसोल्डरिंग हो चुकी है। आपके सामने एक एक पिन को मैंने लाइव करके दिखाया है। हाँ, थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर लिया था क्योंकि भाई टाइम भी आपको चाहिए था। ठीक है, ये खुल गया। देखो हमने यहाँ पर गोंद रहता है, थोड़ा सा कट कर लिया अगर नहीं हो रहा हो तो। और इसके बाद ये देखें, ये लॉक है, इसको खोलें और ये आसानी से खुल गया। कोई भी प्रिंट डैमेज नहीं हुआ, बहुत ही आसानी से काम हो गया। यहाँ पर पता नहीं क्या लिखा हुआ है, चलिए छोड़िए इसको। और ये जो है हमारा डिस्प्ले अलग हो चुका है। अब हम इसी तरीके से इसकी डिस्प्ले को अलग करेंगे और इसमें चढ़ा के देखेंगे। अगर आ, मैच हो जाता है, वैसे सब कुछ मैंने मैच किया है, मॉडल नंबर वगैरह सब कुछ देख लिया है, अगर मैच हो जाता है बड़ी अच्छी बात रहेगी, नहीं होगा तो फिर हम आ, इसके लिए डिस्प्ले मंगवाएंगे। एंड दूसरी बात है, यहाँ पर जो प्रीकॉल के मीटर होते हैं उसमें भी है ना मॉडल नंबर मैच करना पड़ता है, और प्रीकॉल के मीटर व्रॉग में नहीं लगते, व्रॉग के मीटर प्रीकॉल में नहीं लगते, थोड़ा सभी में मॉडल नंबर है ना मैच करना पड़ता है। चलिए ये चीज़ आप बड़ा ध्यान रख के ही काम कीजिएगा, ऐसा नहीं कि कोई भी डिस्प्ले आपको पल्सर की दिखी तो आप डाल दें, नहीं, सब चीज़ें आपने ध्यान रखनी होंगी। चलिए अब मैं आ, इसके डिस्प्ले को उतारता हूँ फटाफट से। तो दोस्तों फाइनली हमने इसको भी उतार लिया है बड़ी ही प्यार से। अब यहाँ पर इस बोर्ड को रखते हैं साइड पे, क्योंकि इसकी ऐसी ख़राब है भाई, ये बोर्ड वैसे भी डेड है ऐसी की वजह से, कभी मिल गई तो उसको भी हम रिपेयर करेंगे, फेंकेंगे नहीं, हर चीज़ काम पे आती है। इसका ये ई पी रोम पे काम पे आता है, इसका सारा डाटा इसी के अंदर रहता है, कितने किलोमीटर चलिए ना सब इसके अंदर रहता है। और जिस मीटर को अभी हम रिपेयर कर रहे हैं ना, यानी कि जिसकी डिस्प्ले टूटी है, ये मीटर नई नई गाड़ी का है, गाड़ी एक्सीडेंट हो चुकी थी तो इस चक्कर में है ना आ, सामने का हेड वगैरह टूटा होगा तो मीटर पे भी दिक्कत हुई। देखिए तो इस वजह से बिल्कुल आ, ये देखिए वारंटी सील भी लगी है प्रीकॉल की, बिल्कुल न्यू मीटर है। न जाने आ, कितना चला है ये तो मुझे भी नहीं पता, फिर भी हम एक बार डिस्प्ले को लगा के देखते कि लग गई तो अच्छी बात है। आपको क्या लगता है डिस्प्ले इसमें अटैच हो जाएगी, हाँ या फिर ना, कमेंट करके बताना, पॉज कर लेना वीडियो को और कमेंट करके बताना कि डिस्प्ले इसमें लग जाएगी या फिर नहीं। चलिए करते हैं कोशिश। चलिए इसको फिट कैसे करते हैं ये तो मैं आपको थोड़ा सा बता ही देता हूँ। एक सेकंड एक सेकंड, इसमें एक, एक बल्ब यहाँ पर गिरा हुआ है, ये बल्ब ये बल्ब न जाने कहाँ से गिरा, ऐसे इस, हाँ यहाँ से गिरा हुआ है यार ये बल्ब। तो एक्सीडेंट होने में शायद ये बल्ब भी टूटा हो। देखो भाई ये बल्ब भी इसमें ना टूटा हुआ है। चलिए अच्छा हुआ पैक करने से पहले ही पता चल गया। अब इसको हम यहाँ पर रिप्लेस कर लेते हैं बल्ब को। अब हम दूसरे मीटर का बल्ब इसमें लगा लेते हैं। सभी चीज़ें चेक करेंगे, एक काम करूँगा यार मैं सभी चीज़ें पहले चेक ही कर लेता हूँ। पहले इसमें बल्ब हम रिप्लेस करते हैं, उसके बाद सब चीज़ें चेक करेंगे, यानी कि लाइट वगैरह चेक करेंगे खास करके।
कैसे फिट करते हैं देख लो बल्ब, और निकालते कैसे ये भी देख लो। बहुत ही ध्यान से इसको निकालना रहेगा, इसमें गलती वलती नहीं करनी भाई। ये यहाँ पर ये आरपीएम लिमिट का बल्ब है और रेड कलर का है, ये मिलेगा नहीं दोबारा, तो इसलिए ध्यान से ऐसे इसको रख के सोल्डिंग मार देते फटाफट से। चलिए, तो ये काम भी हमारा हो चुका है। अगर इसकी जगह पे आपका ना, आ, ये बल्ब अगर नहीं मिलता है तो इसकी जगह पे आप नॉर्मली बारह वोल्ट का एलईडी बल्ब लगा सकते हैं। चलिए, ये बल्ब हमारा फिट हो चुका है। अब इसमें एक बार लाइट्स वगैरह सब कुछ चेक करते हैं, अगर कहीं पे कमी रही तो बन जाएगा, वरना डिस्प्ले लगाने के बाद फिर लाइट सेक्शन को फिर हम खोलेंगे नहीं। चलिए इसमें कर लेते हैं इसको ऑन। एक दो तीन चार, सभी लाइट्स ऑन है, इनको भी चेक कर लेते हैं लगे हाथ, इनको भी चेक कर लेते हैं लगे हाथ। हम्म, दो ही जल गई और न्यूट्रल और इसकी जल गई। सारी लाइट्स ऑन है आपके सामने। अगर वायरिंग करना सीखना है तो भाई वीडियो मैंने बनाया है, देख लेना। यार ये लाइट नहीं जली, स्टार्टिंग में जली थी मे बी, है ना। चलिए देखते हैं, हाँ जल रही है, बिल्कुल सही है, परफेक्ट है। अब हम लगाते हैं डिस्प्ले को। यार हमारी वीडियो लंबी होती होती बड़ी मज़ेदार है, इसलिए लाइक कर देना। सब्सक्राइब करने की जिद मैं नहीं करता हूँ, क्योंकि हमें पता है कि यार जिसको सीखना होगा सब्सक्राइब ज़रूर करेगा। अब फिट करने के लिए इस तरीके से खांच में फंसा है, या फिर एक तरीका और है, यहाँ से भी आप इस तरीके से फंसा सकते हैं। और सभी पिनें सीधी होनी चाहिए, ध्यान रखना, कोई पिन टेढ़ी होगी तो फिर डिस्प्ले पे जोर पड़ेगा और प्रॉपर फिट नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से देखते हुए फिट कर लो। एक सेकंड, ये देखिए खांच में फंसा लो और सारी पिनें यहाँ पर गिननी है, सारी इधर पे गिननी है और इसको लॉक लगानी है। सबसे पहले one two three four five six, four five six, सभी पिनें आ रही हैं। यहाँ पर भी सभी पिनें आ रही हैं, यहाँ पर भी परफेक्ट है। चलिए चेक करते हैं। ऐसी डिस्प्ले नहीं चलेगी, थोड़ा सा हमें हिलाना पड़ेगा क्योंकि पिन अभी सोल्डरिंग हमने नहीं करी है। फिर भी हम देखेंगे, एक अंदाज़ा चल जाएगा कि हाँ, क्योंकि सोल्डरिंग कर लेंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगी भाई। थोड़ा थोड़ा डिस्प्ले तो आ रही है। हम्म, हम्म परफेक्ट है। और आठ सौ चौरानबे किलोमीटर चलिए भाई ये मीटर, आठ सौ चौरानबे किलोमीटर, मज़ा आ गया भाई। ये देख लो, इस तरीके से पिन इस तरीके से दबाओ, जब डिस्प्ले चेक करते हो ना इस तरीके से सभी पिनों को इस तरीके से, इस तरीके से दबाओ तो डिस्प्ले कुछ देर के लिए चालू हो जाएगी अगर इसमें अटैच होने वाली होगी तो। चलिए काम बन गया अपना और आपको भी सीखने के लिए मिल गया कुछ ना कुछ। और इसकी पिन डिटेल्स आपको हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। चलिए फटाफट से आप सोल्डरिंग करके आपको एक बार फाइनल चेक करवाते हैं। सब सारे फंक्शन चेक करवाऊंगा ए टू जेड। चलिए तो फाइनली सोल्डरिंग भी हो चुकी है। चलिए अब करते हैं टेस्ट, फाइनल टेस्ट। चलिए ये रहा इसका प्लग और ये रहा one two three D H U. हाँ परफेक्ट है, सॉफ्टवेयर डी एच यू का पड़ा है इसमें। और इसमें सुई, अब सभी चीज़ें चेक करना आपको बताता हूँ। चलिए पहले मैं इसको है ना सुई भी चेक करते हैं। सबसे पहले इसकी सुई काम कर रही कि नहीं, परफेक्ट। और यहाँ पर लाइट्स वगैरह सब कुछ काम कर रही हैं। अगर लाइट मॉडिफिकेशन करना सीखना चाहते हैं ना तो एक वीडियो बना दूंगा, सभी लाइट्स आपको चेंज करना बता दूंगा, एक एक लाइट चेंज करना, इसको नीला बनाना, इसको पीला, सफ़ेद, जो चाहते हैं वो बनाना सिखा दूंगा। अब सबसे पहले हम इसमें सभी लाइट्स तो हमने चेक करी थी। अब इसमें हम एक काम करते हैं, साइड स्टैंड चेक करते हैं। सबसे पहले ऊपर लिखा हुआ आना चाहिए, आ, एक सेकेंड, साइड स्टैंड का कौन सा वायर था? साइड स्टैंड के लिए हमें, हाँ साइड स्टैंड काम कर रहा है। ऊपर देखिए साइड स्टैंड लिखा हुआ आ गया है। अब हमने ऑयल का चेक करना है और किलोमीटर का चेक करना है। किलोमीटर के लिए आप यहाँ पर देख लो, देख लेना, ठीक है। मैं यहाँ पर बढ़ा रहा हूँ किलोमीटर, काम कर रहा है ना किलोमीटर पर आवर वाला। यहाँ पर ट्यूब लाइट का ना ऊपर फोकस आ रहा है, तो कुछ इस तरीके से रखता हूँ, शायद आपको किलोमीटर पर आवर दिखने लगेगा। परफेक्ट है ना। चलिए ऑयल का हम करते हैं टेस्टिंग। ऑयल की टेस्टिंग के लिए मुझे मीटर ऑफ करना पड़ेगा और फिर से ऑन करना पड़ेगा, इस वायर को जोड़ के, ऑयल वाली वायर को जोड़ के फिर से ऑन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए अभी ऑयल फुल हो जाएगा अगर ऑयल वाला बार सही से काम कर रहा हो होगा तो, है ना। ऑयल भी सही से काम कर रहा है, सब कुछ सही से काम कर रहा है। हाँ ये तो चेक नहीं करा हमने, ट्रिप वाला भी सही से काम कर रहा है। चलिए हो गया जीरो जीरो मज़े से, टेक केयर। अब इसको कर लेता हूँ पैक। बाकी आप एक कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, और वायरिंग का वीडियो और बहुत सारी वीडियोज़ हम आपको जल्द दे देंगे। चलिए टेक केयर।